है, ये इम्पॉसिबल है। तो एक मैप होता है, कई तरीके के मैप होते हैं। एक मैप होता है छोटा मैप, एक होता है बड़ा मैप, एक मैप इतना बड़ा होता है जिसमें बहुत सारी चीजें दिखाई दे रही है। एक मैप बहुत छोटा होता है लेकिन इसमें बहुत कम चीजें दिखाई दे रही हैं। तो मैप अलग अलग तरीके के होते हैं। अगर ये एक मैप हो गया, आपने दो चार मैप यहाँ पर जोड़ दिए, एक मैप और हो गया, एक मैप और हो गया, तो ये जो मैप हो गया, बहुत सारे अगर मैप अगर उसका कॉम्बिनेशन हो गया तो उस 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 किताब को कहें या उस कॉम्बिनेशन को हम कहने लगते हैं एटलस। क्या कहते हैं? एटलस। तो मैप, अब जैसे आप, आपने कहा कि ये पृथ्वी को दिखाने वाला तरीका तो, तरीका तो अलग लग, लग रहा है, मेरे घर का आपने इलाका दिखाया वो तो अलग लग रहा है, या दोनों दोनों चित्र दिख रहे हैं ये भी कुछ अलग दिख रहे हैं। इसका मतलब ये है कि आपको समझ में आ रहा है कि मैप अलग अलग प्रकार के होते हैं। मैप मैप अलग अलग प्रकार के होते हैं, यानी कि मानचित्र अलग अलग प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहला मैप अगर हम, मैं कुछ ही भाग में डिवाइड करता हूँ, ऐसे बहुत सारे हैं, अगर आप ज्योग्राफी पढ़ने में इंटरेस्टेड हुए तो आप आगे जाके समझेंगे। अभी फिलहाल समझिए कि फिजिकल मैप होता है पहला फिजिकल मैप। फिजिकल का मैप का मतलब ये होता है, पहले मैं आपको दिखाऊं ताकि आपको समझ में आए कि फिजिकल मैप क्या होता है। फिजिकल मैप ये हिंदुस्तान का फिजिकल मैप है। आप यहाँ पर देखिएगा नदियां दिख रही हैं, यहाँ आपको आपको पहाड़ दिख रहे हैं, यहाँ पर आपको ये जो त्रिकोणीय दिख रहा है ये माउंटेन पीक है, हमारे जो पहाड़ हैं उनका पीक दिखाया जा रहा है। इसका मतलब ये है कि आपको एक ऐसे मैप में, एक ऐसा मैप जिसमें आपको नेचुरल फीचर्स दिखाई दे रहे हैं, जो हमारे ऑलरेडी नेचुरल फीचर्स हैं, प्राकृतिक जो फीचर्स हैं वो दिखाई दे रहे हैं, जैसे माउंटेन हो गया, पहाड़ हो गया, पठार हो गए, प्लेन हो गया, मैदान हो गया, रिवर हो गई, नदी हो गई, ओशन यानी समुद्र या सी। अगर ये सब दिखाई दिए किसी मैप में तो उसे हम कहते हैं फिजिकल मैप या रिलीफ मैप। याद रहेगा, फिजिकल मैप या रिलीफ मैप ये होता है ये। तो फिर आप ये कहेंगे फिर ये मैप क्या कर रहा है, ये मैप क्या कहलाते हैं? इस मैप को कहते हैं हम पॉलिटिकल मैप। क्या कहेंगे? Political map. Political map क्यों कहते हैं अभी मैं इसको बताऊंगा, पहले आप ये समझिए कि मैप जहां पर आपको शहर, गांव, स्टेट, पूरा देश, देश के साथ दूसरे देशों की बाउंड्री, स्टेट से दूसरे स्टेट की बाउंड्री, ऐसे अगर मैप है आपके पास है तो उसे हम कहेंगे पॉलिटिकल मैप। पॉलिटिकल मैप इसलिए ये है कि अगर हमको इस इस यहाँ पर एक सरकार है उसको कुछ करना है, या पूरे देश की सरकार को कुछ करना है, या पाकिस्तान के सरकार के, के साथ कुछ करना है, तो आप देखेंगे कि आपको कोई क्लियर बाउंड्री पता है, आपको पता है कौन सा क्षेत्र कहां पर है। तो यानी इंटरनेशनल बाउंड्री दिख रही है आपको, स्टेट बाउंड्री दिख रही है, यूनियन टेरिटरी की बाउंड्री दिख रही है, देश का कैपिटल आपको यहां दिख रहा है, स्टेट के कैपिटल दिख रहे हैं। ये क्या हो गया आपका political map. Thematic map, thematic map थोड़ा सा कंफ्यूजिंग एक एस्पेक्ट है इसमें, तो मैं आपको इसको कंफ्यूजन यहां से दूर करता हूं आपका। थीम, किसी भी थीम पे अब आप देखिए कि अगर आपका मान लीजिए एक डांस पार्टी है आपके आपने रखी और वहां कहा कि थीम होगा बॉलीवुड, बॉलीवुड, तो कोई अक्षय कुमार बन के आएगा, कोई सलमान खान बन के आएगा। अगर आप कहेंगे थीम है मान लीजिए फल तो कोई गोभी बन के आएगा, कोई लौकी बन के आएगा। तो ये थीम जो होता है, किसी एक थीम पे जब मैप बनते हैं, उन्हें को हम कोई स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन होगी, यानी कि एक पूरा मैप केवल रोड ही रोड दिखाने लगेगा। एक मैप में केवल आपको लिटरेसी रेट दिखाई देगा, एक मैप में आपको केवल पॉपुलेशन दिखाई देगा और उसका वेरिएशन दिखाई देगा। तो उस मैप को हम कहते हैं थीमेटिक मैप। क्या कहते हैं हम उसको? थीमेटिक मैप। यानी कि या तो रेनफॉल दिखा दीजिए, बरसात दिखा दीजिए, या फॉरेस्ट का डिस्ट्रीब्यूशन दिखा दीजिए, कितने हमारे इंडस्ट्रीज है केवल वही दिखा देंगे। तो ध्यान रखिएगा कि इंडस्ट्री जब हम दिखा रहे होंगे तो उस मैप में हम रेनफॉल नहीं दिखा रहे होंगे। अगर हमारा थीमेटिक मैप है तो अगर इंडस्ट्री दिख रही है तो रेनफॉल नहीं होगा उसके साथ, इंडस्ट्री है तो इंडस्ट्री ही होगी। तो यहाँ पर एक मैं आपको दिखाता हूँ एक मैप, ये लिटरेसी मैप, लिटरेसी मैप दिखाने की कोशिश की है। आप यहाँ पर कलर देखेंगे और कलर का वेरिएशन है, यहाँ पूरा हरा नहीं है, पूरा थोड़ा लाइट हरा भी है, थोड़ा उससे भी और पेल हरा है। तो ये जो कलर है ये आपको बताते हैं कि कौन सी चीज कहाँ है। जैसे लिटरेसी रेट 90 से 100 कहाँ है, तो आप केरला पे आपका ध्यान जाएगा, आप देखेंगे केरला में जब सबसे जबरदस्त, हिंदुस्तान में सबसे बढ़िया है। इस इलाके में आ जाए नॉर्थ ईस्ट के निचले इलाके में, यहाँ पर बेहतरीन आपका ये एजुकेशन रेट है। लेकिन अगर आप सबसे ऊपर जाएंगे बिलो 40 तो आपको पहुंचना पड़ेगा, आप यहाँ पहुंच जाएंगे बिहार के किसी एरिया में। तो यहाँ इस कलर से आपको क्लियर पता चल रहा है ये आपका थीमेटिक मैप है। तो तीन कंपोनेंट आपके मैप में होते हैं जो मैंने आपको पहले भी बता दिया, अब दोबारा हम इसको जरा डिटेल में देखेंगे। जो कंपोनेंट होते हैं मैप के, उसमें डिस्टेंस है, डायरेक्शन है, सिंबल है। आपको दूरी भी बताई थी मैंने, दूरी मतलब पैमाना, स्केल, डायरेक्शन भी बताया था मैंने आपको, सिंबल भी बताया था यानी कि प्रतीक। अब आप देखिएगा।